तो नमस्कार प्रिय विद्यार्थीगण, आज के वीडियो में आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो अगर आप CTET का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं तो आपको या तो NCERT खुद घर पे ले आकर के बुक पढ़ना है या तो हमारे साथ यहाँ पर पढ़ सकते हैं, क्योंकि हम NCERT book को ही पढ़ा रहे हैं। अगर आप एक पहले वीडियो से लेकर अंत तक देख लेंगे तो आपका काम हो जाएगा, क्योंकि हम NCERT book को ही शुरू किए हैं और एक एक करके एक एक चैप्टर करके पढ़ा रहे हैं। अगर आप बुक घर पर लाकर पढ़ सकते हैं तो वहाँ से भी पढ़ सकते हैं, नहीं तो हमारे साथ पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो NCERT book चल रही है और क्वेश्चन NCERT book से ही आते हैं, इसको ध्यान रखना है। आप कहीं से भी कुछ भी पढ़ें कोई मतलब नहीं होगा उसका। अगर NCERT book पढ़ लें तो क्वेश्चन आपका यहीं से आएगा, ये तो आपको पता ही होगा। तो NCERT book को हम देख रहे हैं। तो आज अध्याय 2 है, जो कि आखेट खाद्य संग्रह से भोजन उत्पादन तक, यहाँ तक आज हम लोग पढ़ने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। तुषार की रेल यात्रा। तुषार कोई व्यक्ति है, रेल यात्रा उनकी इसमें दी गई है। तो देखिए यहाँ से, तुषार अपने एक रिश्तेदार की शादी में दिल्ली से चेन्नई जा रहा था। रेल में उसे खिड़की वाली सीट मिल गई, जहाँ से वह बाहर का नज़ारा देखने में मग्न हो गया। तेज दौड़ती गाड़ी से उसने देखा कि पेड़ पौधे, घर, खेत खलिहान बड़ी तेजी से पीछे की ओर छूटते चले जा रहे थे। तभी उसके चाचा ने उसके कंधे पर हाथ रखकर कहा, पता है लोगों ने मात्र 150 साल पहले रेल से यात्रा करना शुरू की थी। बस तो इसके कुछ दशक बाद आई। बस जो है ये इसके कुछ दशक बाद आई थी। तुषार सोचने लगा कि जब लोगों के पास आने जाने के लिए तेज़ रफ्तार वाली सवारियां नहीं थी तो क्या वे यात्रा नहीं करते थे? क्या वे अपनी सारी ज़िंदगी एक जगह पर बिता दिया करते थे? नहीं, ऐसा नहीं थी, ऐसी बात नहीं थी। अब देखिए यहाँ से शुरू हो रहा है आपका आरंभिक मानव, आखिर वे इधर उधर क्यों घूमते थे?
हम उन लोगों के बारे में जानते हैं जो इस उपमहाद्वीप में 20 लाख साल पहले रहा करते थे। आज हम उन्हें आखेटक खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं। जो इतने साल पहले रहा करते थे उनको आखेटक खाद्य संग्राहक के नाम से जानते हैं। भोजन का इंतजाम करने की विधि के आधार पर उन्हें इस नाम से पुकारा जाता था। क्यों इस नाम से पुकारा जाता था? खाद्य संग्राहक मतलब खाद्य संग्राहक, जो खाद्य को संग्रहण करना मतलब जुटाना, एकत्र करना, ठीक है। तो अपने खाद्य सामग्री को जुटाते थे, एकत्रित करते थे, इसलिए खाद्य संग्राहक के नाम से उनको जाना जाता है। भोजन का इंतजाम करने की विधि के आधार पर उन्हें इस नाम से पुकारा जाता है। आमतौर पर खाने के लिए वे जंगली जानवरों का शिकार करते थे। खाने के लिए क्या करते थे? जंगली जानवर मारते थे, उसी को खाते थे। मछलियाँ और चिड़ियाँ पकड़ते थे, ठीक है। फल, फूल, दाने, पौधे, पत्तियाँ, अंडे इकट्ठा किया करते थे। ये सभी मतलब वो इकट्ठे करते थे। आखेटक खाद्य संग्राहक समुदाय के लोग एक जगह से दूसरी जगह पर घूमते रहते थे। ऐसा करने के कई कारण थे, जिसको हम लोग देखने वाले हैं। चलो देखते हैं। पहला कारण यह है कि अगर वे एक ही जगह पर ज़्यादा दिनों तक रहते तो आसपास के पौधे, फलों और जानवरों को खाकर समाप्त कर देते थे, ठीक है। मतलब टहलने का कारण यही था, मतलब एक जगह से दूसरी जगह इसीलिए जाते थे क्योंकि अगर एक ही जगह ज़्यादा दिन तक रहते तो वहाँ पर जो फल फूल, जो खाने के लिए जानवर, जो सब कुछ रहते थे, जब समाप्त हो जाएंगे तो क्या करेंगे वो, इसीलिए घूमते रहते थे और चीज़ों को देखते रहते थे, कहाँ पर ज़्यादा मिल रहा है, कहाँ पर नहीं, ठीक है। इसलिए और भोजन की तलाश में इन्हें दूसरी जगहों पर जाना पड़ता था। दूसरा कारण यह है कि जानवर अपने शिकार के लिए या फिर हिरण और मवेशी अपना चारा ढूंढने के लिए एक जगह से दूसरे जगह जाया करते हैं। इसीलिए इन जानवरों का शिकार करने वाले लोग भी इनके पीछे जाया करते होंगे, ठीक।
तीसरा कारण यह है कि पेड़ों और पौधों में फल फूल अलग अलग मौसम में आते हैं, इसलिए लोग उनकी तलाश में उपयुक्त मौसम के अनुसार अन्य इलाकों में घूमते रहते होंगे। ठीक है, कहने का मतलब अपने भोजन के लिए ये लोग एक जगह से दूसरे जगह जाया करते होंगे, क्योंकि एक जगह संभव नहीं था। और चौथा कारण यह है कि चौथा कारण क्या है कि पानी के बिना किसी भी प्राणी या पेड़ पौधे का जीवित रहना संभव नहीं होता है और पानी झीलों, झरनों तथा नदियों में ही मिलता है। यद्यपि कई नदियों और झीलों का पानी कभी नहीं सूखता, कुछ झीलों और नदियों में पानी बारिश के बाद ही मिल पाता है। इसलिए ऐसी झीलों और नदियों के किनारे बसे लोगों को सूखे मौसम में पानी की तलाश में इधर उधर जाना पड़ता होगा। ठीक है, पानी की ज़रूरत जब पड़ेगी तो इधर उधर जाएंगे। आरंभिक मानव के बारे में जानकारी कैसे मिलती है, ये प्रश्न अगर करें तो आरंभिक जो शुरुआत में मानव आए थे तो उनके बारे में जानकारी कैसे मिलती है, कहाँ से मिलती है, कैसे जाने हम लोग? तो इस प्रश्न को देखते हैं, इसका उत्तर क्या हो जाएगा। पुरातत्वविदों को कुछ ऐसी वस्तुएं मिलती हैं जिनका निर्माण और उपयोग आखेटक खाद्य संग्राहक किया करते थे। यह संभव है कि लोगों ने अपने काम के लिए पत्थरों, लकड़ियों और हड्डियों के औजार बनाए हों। इनमें से पत्थरों के औजार आज भी बचे हैं। जो पत्थर के बनाए थे वो तो बचे हैं, और जो लकड़ी ये इत्यादि हड्डी के बनाए थे कुछ तो समाप्त भी हो गए होंगे, और जो पत्थर के थे वो तो कभी नहीं, वो तो हरदम रहेंगे। इनमें से कुछ औजारों का उपयोग फल फूल काटने, हड्डियां और मांस काटने तथा पेड़ों की छाल और जानवरों की खाल उतारने के लिए किया जाता था। कुछ के साथ हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगाकर भाले और बाण जैसे हथियार बनाए जाते थे। कुछ औजारों से लकड़ियां काटी जाती थी। लकड़ियों का उपयोग ईंधन के साथ साथ झोपड़ियां और औजार बनाने के लिए किया जाता था। ठीक, इतना हुआ।
इसको देख लेते हैं। यहाँ कुछ चित्र दिए गए हैं, यहाँ पर देख सकते हैं आप क्या किया जा रहा है चित्र में, देख सकते हैं। पत्थर के औजारों का उपयोग बाएं, जो बाएं साइड दिया गया है पत्थर का उपयोग है। इंसान के खाने योग्य जड़ों को खोदने के लिए किया जाता था। देखिए यहाँ पर खोदा जा रहा है कुछ। और दाएं साइड जो दिख रहा है यहाँ पे, इसको देखिए, दाएं साइड जानवरों के खाल से बने वस्त्रों को सीलने के लिए किया जाता था। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप, दिया गया है। आगे चलते हैं। रहने की जगह निर्धारित करना। रहने की जगह निर्धारित कैसे होती थी, मतलब रहना कहाँ रहना है, तो इसको पढ़ लेते हैं, देखते हैं। मानचित्र 2 को देखो। मानचित्र 2 कहाँ है? यहाँ पे है। चलिए क्या इसमें है। लाल त्रिकोण वाले स्थान वे पुरास्थल हैं जहाँ पर आखेटक खाद्य संग्राहकों के होने का प्रमाण मिले हैं। कहाँ पर? जहाँ पर त्रिकोण वाले स्थान है। त्रिकोण वाले स्थान देखिए कहाँ हैं, देखो यहाँ पर, मतलब त्रिकोण तीन कोनों कहाँ दिख रहा है, एक तो यहाँ पर है भीमबेटका है, इसके बाद होंगसगी एक यहाँ पर है, कुर्नूल गुफाएं है यहाँ पर एक है। इसी तरह से देख सकते हैं कहाँ कहाँ पर है। ठीक है, यही सब है यहाँ पर, यही सब है। ठीक, इनके अलावा भी और कई स्थानों पर आखेटक खाद्य संग्राहक रहते थे। मानचित्र में सिर्फ कुछ गिने चुने स्थान ही चिन्हित किए गए हैं। कई पुरास्थल नदियों और झीलों के किनारे पर पाए जाते हैं। ठीक है, आगे चलते हैं। चूँकि पत्थर के उपकरण बहुत महत्वपूर्ण थे, इसलिए लोग ऐसी जगह ढूंढते रहते थे जहां अच्छे पत्थर मिल सके। ठीक है, ऐसे भी जगह ढूंढते थे जहां पर अच्छे पत्थर उनको उपलब्ध हो सके, मिल सके, जहां पर वहां भी पहुंचते थे घूमते घूमते, क्योंकि उससे जानवरों को मारने के लिए बनाते थे, इसलिए वहाँ पर जाते थे।
भीमबेटका आधुनिक मध्य प्रदेश में है। इस समय इस पुरास्थल पर गुफाएं व कंदराएं मिली हैं। ठीक है, गुफा जिसको जहाँ पर मतलब गुफाओं में रहते थे लोग, इन गुफाओं में इसलिए रहते थे क्योंकि यहाँ उन्हें बारिश, धूप, हवाओं से राहत मिलती थी। ये गुफाएं नर्मदा घाटी के पास हैं। क्या तुम बता सकते हो कि रहने के लिए लोगों ने यह जगह क्यों चुनी होगी? इसको देखते हैं। यहाँ पे शैल चित्रकला, इनमें हमें क्या पता चलता है? शैल चित्रकला क्या है, इनमें हमें क्या पता चलता है, तो देखते हैं इसको भी। यहाँ पर एक चित्र दिखाया गया है, यहाँ पर हिरन को मारते हुए एक शैल चित्र यहाँ पर दिया गया है। इस चित्र के बारे में बताओ। तो देखते हैं, जिन गुफाओं में लोग रहते थे उनमें से कुछ की दीवारों पर चित्र मिले हैं। ठीक है, जिस गुफा में लोग पहले के मानव रहते थे उस गुफा में चित्र भी देखने को मिले हैं। इनमें कुछ सुंदर उदाहरण मध्य प्रदेश और दक्षिणी उत्तर प्रदेश की गुफाओं से मिले हैं। इनमें जंगली जानवरों का बड़ी कुशलता से सजीव चित्रण किया गया है। जंगली जानवरों का चित्रण जिसमें किया गया है, वो जो पहले के मानव थे वो चित्र भी बना देते थे। जैसे जैसे मतलब जानवर जो देखते थे अपने समय में, तो उसको चित्र के रूप में भी प्रदर्शित करते थे, बना देते थे, तो वो चित्र आज तक पड़ा है। ठीक है। पूरा स्थल, पूरा स्थल क्या है देखते हैं। पूरा स्थल उस स्थान को कहते हैं जहां औजार, बर्तन और इमारतें जैसी वस्तुओं के अवशेष मिलते हैं, उसे क्या कहते हैं? पुरास्थल। ऐसी वस्तुओं का निर्माण लोगों ने अपने काम के लिए किया था और बाद में वे उन्हें वहीं छोड़ गए। ये जमीन के ऊपर, अंदर, कभी कभी समुद्र और नदी के तल में भी पाए जाते हैं। इन पुरास्थलों के बारे में आपको अगले अध्याय में बताया जाएगा। ठीक है, अगले अध्याय में इसके बारे में अच्छे से पढ़ेंगे। अब देखते हैं आग की खोज। आग की खोज, मानचित्र 2 में कुरनूल गुफा ढूंढो। ऊपर जो मानचित्र है उसमें कुरनूल गुफा जहाँ पर है वहाँ, यानी पृष्ठ 12 पर जाएंगे। यहाँ राख के अवशेष मिले हैं। इसका मतलब यह है कि आरंभिक लोग आग जलाना सीख गए थे। अगर राख मिली है तो इसका मतलब आरंभिक मानव जो थे आग भी जलाए थे, जलाना सीखे थे। आग का इस्तेमाल कई कार्यों के लिए किया गया होगा, जैसे कि प्रकाश के लिए, मांस भूनने के लिए और खतरनाक जानवरों को दूर आदि भगाने के लिए। आज हम आग का उपयोग किस लिए करते हैं, तो क्यों करते हैं आज हम आग का उपयोग, सब लोग जानते हैं क्यों करते हैं। नाम और तिथियां। हम जिस काल के बारे में पढ़ रहे हैं, पुरातत्वविदों ने उनके बड़े बड़े नाम रखे हैं। आरंभिक काल को वे पुरापाषाण काल कहते हैं। जो आरंभिक काल, शुरुआती काल, शुरू का काल है, उसको पुरापाषाण काल कहते हैं। यानी पाषाण, पाषाण माने पत्थर होता है। और ठीक है, यह दो शब्दों यानी पूरा यानी प्राचीन, पूरा का मतलब प्राचीन होता है और पाषाण यानी पत्थर होता है। यह नाम पुरा स्थलों से प्राप्त पत्थरों के औजारों का महत्व को बताया है। पूरा पाषाण काल 20 लाख साल पहले से 12,000 साल पहले के दौरान माना जाता है। इस काल को भी तीन भागों में विभाजित किया गया है। पूरा पाषाण काल को भी तीन भागों में बांटा गया है, आरंभिक, मध्य और उत्तर। ठीक है, आरंभिक पाषाण काल, मध्य पाषाण काल, उत्तर पाषाण काल। मानव इतिहास की लगभग 99% कहानी इसी काल के दौरान घटित हुई। जिस काल में हमें पर्यावरणीय बदलाव मिलते हैं उसे मेसोलिथ यानी मध्य पाषाण काल युग कहते हैं। इसका समय लगभग 12,000 साल पहले से लेकर 10,000 साल पहले तक माना गया है। इस काल के पाषाण औजार आमतौर पर बहुत छोटे रहते थे। पाषाण औजार यानी पत्थर के औजार बहुत छोटे रहते थे। इन्हें माइक्रोलिथ यानी लघु पाषाण काल कहा जाता है।
प्रायः औजारों में हड्डियों या लकड़ियों के मुट्ठे लगे हंसिया और आरी जैसे औजार मिलते हैं। साथ साथ पुरापाषाण युग वाले औजार भी इस दौरान बनाए जाते रहे। ठीक है, इसको ध्यान से आपको सब देखना है, बहुत ज़रूरी चीज़ें हैं सब, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे। अगले युग की शुरुआत लगभग 10,000 साल पहले से होती है। इसे नवपाषाण युग कहा जाता है। नवपाषाण काल का मतलब होता होगा, हमने कुछ स्थानों के नाम दिए हैं, अगले अध्याय में तुम्हें ऐसे अनेक नाम मिलेंगे। अक्सर हम पुराने स्थलों के लिए उन नामों का प्रयोग करते हैं जो आज प्रचलित हैं, क्योंकि हमें ज्ञात नहीं है कि उस काल में इनके क्या नाम रहे होंगे। ठीक है।